नमस्कार दोस्तों, 8 Ball Pool का beta version 5.9.0। आज के video में इस वर्जन में क्या स्पेशल है, पूरी एक एक डिटेल क्लियर आपको बताने वाला हूँ। video को स्किप बिल्कुल ना कीजिए, video को लाइक ज़रूर कर दें और अगर आप channel पर पहली बार आए हैं तो channel को SUBSCRIBE ज़रूर कर लें। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं कि इस beta version में क्या-क्या है। यहाँ पर जो सबसे पहली चीज़ आपको देखने को मिलेगी, बीटा टेबल्स फिर से वापस आ गई हैं और इन बीटा टेबल्स में कुछ फ्री रिवार्ड्स भी मौजूद हैं। बीटा टेबल इंटरफेस के अंदर जाने पर हम देखेंगे कि आइस लाउंज की टेबल नई इंट्रोड्यूस की गई है। एक्चुअली ये नई टेबल तो नहीं है, क्योंकि ये पहले दो बार गेम के अंदर विन स्ट्रीक के फॉर्मेट में आ चुकी है। अब यहाँ पर आपको एक चाबी जैसा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है। ये चाबी एक्चुअल में मैच काउंट है। आप आइस लाउंज पे पाँच मैच जीतेंगे तो Slippery Ice Table open हो जाएगी। रिवार्ड सेक्शन में चल के देख लेते हैं। पहला है Ice grip cue. इसके लिए आपको रियल मनी खर्च करनी होगी, इंडियन रुपए एक सौ चवालीस, वन हंड्रेड एंड एट्टी फोर। और ये रहा इस क्यू का पूरा कॉन्फ़िगरेशन। इस क्यू में एम, स्पिन और टाइम तो बहुत अच्छा है, लेकिन फोर्स का नामो निशान नहीं है। सेकंड रिवार्ड है आइस लाउंज क्यू पीसेस। ये आपको 150 टोकन्स खर्च करने पर मिल जाएंगे। ये क्यू आप देख लीजिए, ये क्यू ऐसी है। थर्ड नंबर पर आता है ट्रीजरर बॉक्स, जिसकी कॉस्ट केवल 50 टोकन्स है। इस बॉक्स में आपको बहुत पुरानी और प्रोमो क्यूज़ के पीसेस मिल जाएंगे। रिवार्ड सेक्शन का लास्ट आइटम है बीटा टोकन्स, जो कि 89 इंडियन रुपए खर्च करने पर आपको 100 टोकन्स मिल जाएंगे। अगर आप टेबल से टोकन आपको कम पड़ जाते हैं तो आप यहाँ से टोकन असली पैसे देकर परचेज़ कर सकते हैं। अभी मेरे पास ज़ीरो टोकन्स हैं, तो आइए देखते हैं कि ये टोकन्स हमें फ्री में कहाँ से मिलेंगे। तो ये जो लेटर बॉक्स है इस पर आप क्लिक कीजिए और जो पहला लेटर है बीटा thank you gift, ये गिफ्ट क्लेम नाउ कर लीजिए, आपको रिवार्ड में 50 बीटा टोकन्स तुरंत मिल जाएंगे। बाकी ये लेटर बॉक्स में कुछ नहीं है। तो बैक आते हैं और देखिए ये मेरे पास 50 टोकन्स यहाँ पर जमा हो गए हैं। अब चलते हैं आइस लाउंज टेबल पर। पाँच मैच विन करने हैं तो Slippery Ice Table हमारी ओपन हो जाएगी और वहाँ से हमारे बीटा टोकन्स की अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी। आइस लाउंज में आपको कोई भी टोकन नहीं मिलेगा।
बाकी आप अगर विक्ट्री बॉक्स लगाते हैं तो यहाँ ये रिवार्ड निकलेंगे, बहुत साधारण सी बेसिक क्यूज़। इसका रूल ये है कि यहाँ आपको सारी पॉकेट्स कॉल पॉकेट के रूल से खेलनी है और Slippery Ice simple normal जैसे आपने पहले खेला था। कैसे खेलना है Slippery Ice Table को, इसकी एक एक बारीकी मैं आपको इस video में बता चुका हूँ। आप जाकर हमारे channel पर देख सकते हैं या इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। Ice lounge table का लुक और ये इस तरह से सारी बॉल्स कॉल पॉकेट रूल से प्ले की जानी है। अब ख़ास बात यह है कि यहाँ पर जैसे ही आप पाँच मैच Ice lounge table पर विन करेंगे, Ice lounge table बंद हो जाएगी और Slippery Ice Table ओपन हो जाएगी। अब आप Ice lounge table पर नहीं जा सकते हैं। Slippery Ice Table यहाँ से आपको बीटा टोकन्स अर्निंग शुरू हो जाएगी। आइए देख लेते हैं जल्दी से Slippery Ice Table. दोस्तों मैं आपको अपना मैच दिखाने में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है आप लोग मुझसे बहुत लाख गुना बेहतर गेम प्ले कर लेते हैं। बहुत शॉर्ट में दिखाऊंगा। ये विक्ट्री आ गई और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि विनिंग के बाद इस तरह से आपको विक्ट्री बॉक्सेस के साथ में दस टोकन्स भी मिल जाएंगे। यहाँ पर आपको लास वेगास के विक्ट्री बॉक्सेस मिलेंगे। तो दोस्तों ये था पूरा अपडेट। अगर मुझसे कुछ छूट गया हो तो आप मुझे Comment सेक्शन में बता दें। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट video के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।